नमस्का दोस्तों कैसे हो आप सब कमेट करके जुरूर बताना दोस्तों आज हम बनाएंगे गरपर फेशियल और गरपर फेशियल करेंगे ब्यूटि फालर में जाकर आजारों रुपय खर्ष करने की कोई जुरूरत नहीं है हम गरपर फेशियल कर सकते हैं और हमारी स्किन को ह आपको बताऊंगी तो कैसे बनाएं मैंने गर पर फेस्टियल आप देखे ये वीडियो बहुत ही आसान है दोस्तों केले हमारी शेहत ही नहीं बनाता बलकि इसका इसका इस्तेमाल तवर्चा को सुष्ट और चमकदार बनाने के लिए भी किया जाता है केले में विटामिन सी व सुषपोर्स, कार्बो आइडरेड बर्पूर मातरा में होते हैं ये ली तो तवच्छा के लिए हर तरीके से फाइदे मन्हों आप केले को एक ओल निच्डरिल हमएड फेस मासक के रूप में काम में ले सकते हैं जो आपकी तवच्छा को मोस्चुरेच करता है केले से हीशि अजिल से चेरशस्वस्त बनता है और इसमें प्राकर्टिक गलो के साथ साथ रूखापन भी दूर होता है इस वित रचा हमेंसा जवान बनी रहती है दोस्तों यह हैं फेशल बनाने के लिए हम सिर्फ दो ही चीज़ें इस्तिमाल कर रहे हैं वो है केला और दही और दही इसमें हम एक चमश मिलाएंगे अभी हमने केला अच्छे से मेश कर लिया है और इसके अंदर हम एक चमश दही मिला रहे हैं और इसके बाद इसे हम एकदम अच्छे से और मिलाएंगे केला एक प्राकर्ति ग्रूप से कारी करता है जूरियों से लड़ता है मर्त तवर्चा को अटाता है और तवर्चा को चमकदार बना देता है तो दोस्तों अभी तयार है हमारा फेशियल तो दोस्तों मैंने फेशियल बना लिया है और कैसे बनाएं मैंने आपको दिखा दिया अभी मैं अपने चेरे पर लगा कर बताती हूँ आपको अभी मैं अभी तो दोस्तों मैंने झाल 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 जो जो प्रहणा चक्राइब डूंकरल काल Всरक्ड मान अपना चृहरा दो लिया है चैहरा चृहरा है जोर्चों मैं ही जूरया मत बहुत सकते हैं लेख़ा दोस्तों इससे जूरीयां भी कम होते हैं और फ्रवाती एंजो बाता है जाल बाउं कम काल फराती हैं यह केला बहुत फाइदेबन होता है और जो केला थोड़ ज़्यादा पका हुआ होता है उसे हम फेंग देते हैं टेस्ट में अच्छा नहीं लगता है लेकिन उसे हम फेशिल बना सकते हैं और लगा सकते हैं और यह बहुत फाइदेबन होता है हमारी स्किन के लिए केला हमारी शेयत के लिए तो अच्छा होता है तो बार्लर में जाकर हजारों रूपे खर्च करने की कोई जोट नहीं है आप घर पर वी फेशिल बना सकते हैं और निखार पा सकते हैं पार्लर से भी अच्छा दोस्तम वीडियो पसंद आये तो लाइक पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा थैंक यू